अब देखिए कौन कौन से common password है जिनका यूज हमें नहीं करना है और बिल्गूर उबत करना भाई और तिलिए वो एक addware भी हो सकता है, malware भी हो सकता है, bloatware भी हो सकता है आपको problem हो सकती है या आपका phone hang भी करने लगेगा, problem आ सकती है, जब तक उसके बारे हो पूरी आपको knowledge ना हो पांचे पॉइट के तरफ चलते हैं, पांचे बता देता हूँ, fingerprint के बारे में काफी लोगों को confusion होती है के fingerprint एक ही उगली लगानी चाहिए या फिर दो उगली लगानी चाहिए, तो इसमें आपको clear कर दो क्या दोस्तों, smartphone का use हम सब करते ही है, पांच बाते आपको ऐसी बताऊंगा, जिसका जानना आपके लिए बहुत ज़रूरी है और आपके बहुत काम आने वाले है, आज मुबाईल लिपेर वाला आपको खुद 5 टिफ्ट देने वाला है, ध्यान से सुनिएगा, पहली टिफ्ट, अपने मुबाईल फोन में password लगा के रखिएगा, काफी बंद है आज की टाइम में भी अपने मुबाईल फोन में password नहीं लगाते हैं, जिसकी वज़े से मुबाईल अगर खो जाता है या फिर चोर ही हो जाता है, तो काफी बाईल नुकसान का सामना करना पड़ सकता है, दीकि काफी बंद है आज की टैम में यो password लगाते हैं, वो common सा password लगा लेता है, 5 से 6 तरीके का common password होते हैं, जिनने हम सब भी जानते हैं, और चोर भी जानते हैं, अगर आप यह वाले password यूज़ करते हो, तो इन्हें यूज़ करना बंद करते हैं, वरना चोर 5 से 6 बार ट्राइ करेगा, आपका mobile phone खोल देगा, उसका find my device को off कर देगा, और phone को यूज़ करेगा, या फिर बेख देगा, अराम से बिक भ खूँ रहा है, अब देखिए, आपको यह नहीं यूज़ करने, यह चोटा N बनाते हैं, यह वाला बना देते हैं, यह common सा password हो गया, L बना देते हैं, ठीक है, यह बड़ा यह चोटा L हो गया, उसके बाद Z बना देते हैं, और उसके बाद S बना देते हैं, बड़ा, M और W, बना देते हैं, यह common password use मत किया, यह common उचुक है, हर किसी को पता होते हैं, ध्यान देते हैं, फिर आप फोन खो जाएगा, तो सेफ रहेगा, जो लोग खुलवाना पड़ागा, उसको लोग खुलवाने जरू नहीं बढ़िए, वो खुदी कोल देता, उसका pattern लोग का आप को करते हैं, तो आप थोड़ा सा hard करके लगाईएगा, यह आपकी पहली tips होगी, दूसरी tips की तरफ चलते हैं, आप किसी भी unnecessary app को download मत कीजिए, जब तक उसके बारे में आप सही तरह के से नहीं जानते हैं, क्योंकि वो एक addware भी हो सकता है, malware भी हो सकता है, आपको problem हो सकती है, या आपका phone hang भी करने लगेगा, problem आ सकते हैं, जब तक उसके बारे में पूरी आपको knowledge नहीं हो, जब तक आप install मत कीजिएगा, आज के time पे किसी भी application का वरोसन है, कौन सी app आपका data चुरा ले, ठीका दूस्तों, इसली ठीज अपने phone को आप हमेशे update रखिएगा, कोई भी जब भी कभी update देते हैं, तो आप उसको install कर लिजेगा, आपको कोई भी पुराण हो, मगर install करने से पहले एक बात का ध्यान रखना, आप अपने mobile data से उसको update मत कीजिएगा, आप उससे एक reliable Wi-Fi के द्वारा ही update कीजिएगा, ठीके दोस्तों, चलते हैं, चलते हैं, पोईंट open होते हैं, आपको लगता है कि आपका phone connect हो गया, मगर भाई सब आपका सारा data हो बंदा, पांच मिनट के अंदर निकाल देगा, और फिर आपके data का गलत use हो सकता है, miss use हो सकता है, आगे आने वाली वीडियो में बताऊंगा आपको कि आपके data को किस तरीके से miss use करके पैसा कम आते हैं, बड़ी-बड़ी company आप, ठीक है दोस्तों, वीडियो में बने रहना, अब पांचे कोई की तरफ चलते हैं, पांचा बता जाता हूं, fingerprint के बारे में काफी लोगों को confusion होती है, कि fingerprint एकी उंगली लगानी चाहिए, या फिर दो उंगली लगानी चाहिए, तो इसमें आपको clear करता हूं कि आप 10-10 उंगली लगा सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, कमी-कभी ऐसा होता है, हम खाना-खारे होता है, आप तेल में होते हैं, तेल या मसाना कुछ भी लगा होता है, तो fingerprint पर लग जाता है, उसकी वाएसे हमारा phone hang भी होने लग जाता है, restart भी हो सकता है क्योंकि उसके पीछे sensor के पीछे power button भी होता है, अगर side sensor है, और काफी problem का सामसाम ना करना पड़ सकता है, इसलिए आप कोशिश ये किजिए कि सारी उंगलिया आपने लगा दीजिए, कोई रिकत नहीं है, बारी-बारी आप वो option देता है, आपको 10-10% का, 10-5% का option देता है, यहार कोई company देती है, तो सारी उंगलियों का आप इस्तेमाल कीजिए, किसी उंगलियों से आप खोल सकते हैं, कोई इसमें कोई problem वाली बात मिया और यह और अच्छी बात होती है, और यह और अच्छी बात होती है, मैं आपके लिए बना दूँगा, अगर वीडियो आपती ही आपके सामने आजाए, मैं विटाओं आपसे अगले वीडियो में तब तक के लिए एक विट्टो भाई कोई जाए, जय हिंद और जय बारत!